दोस्ते ये वही सफीह का रहे जबके अक्दूमसा सफीर राह्म पर ग़र बॉधा कर लिया था तो अज़त मक्दूम साथ सफीर रह्मतुलाहित अले के पास वो बोढ़ी अउरत आये और कहने लगे एक सक्ष ने मेरे घर पे कबजा कर लिया है आपने अपना उगाल उस बोढ़ी अउरत को दिया और कहा इसे ले जाकर उसके घर पर डाल दो तब अज़त सेख साथ रह्मतुलाहित अले जिनके पीछे ये सफीगार बनी हुई ये आपकास ताना है और ये अज़त सेख साथ अज़त मक्दूम साथ सफीर रह्मतुलाहित अले के पीरो मुर्शित थे आपने उस बूढ़ी अउरत से वो उगाल लिया और कहा चलो अमा मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ और चलने के बाद उस जिसने आपके घर को कबजा किया था उसको उगाल को दिखाया और कहा इसकी कुवत देखो और उसके बाद आपने उसे जमीन पर डाल दिया आपके उस उगाल को जमीन पर डालने से जमीन फट गई जमीन फट गई उसके बाद उसे सफिगार के नाम से जाना जाने लगा और उसके बाद जिस सक्ष ने उस बुड़ी अवरत के घर पे कबजा किया था उसे छोड़ कर वो चला गया दोस्तों इस सफिगार जो के एक तालाब है अब इसकी बड़ी शिफत है बहुत से तकलीफियाफता लोग इसके पानी से शिफा पाते हैं इस सफिगार हज़त मक्दूमसा दुद्दीन खेरबादी रहमतुलाही तालाले के आस्ताने के बिल्कुल पीछे ही बना हुआ है मैं आपको दिखा दू यह हज़त सेखसाद रहमतुलाही तालाही का आस्ताना है और बस इसके आप पीछे देखेंगे तो यह सफिगार बनी हुई है अब देख लीजिए आप माशाल्ला माशाल्ला सुभानला अल्ला के वलियों की अजीम उशान कराम आते हैं इस पर मुकमल वीडियो बनाऊंगा और तफसील से आपको इस तखिरे के बारे में बताऊंगा